तो दोस्तों, शारदा एनर्जी की कंपनी ने बायबैक अनाउंस किया है तो उसके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे और जानेंगे कि उस बायबैक से आपको क्या फ़र्क पड़ेगा और इसमें ये जो बायबैक के लिए आपको शेयर्स बाय करने चाहिए या नहीं। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले अगर हम यहाँ पे टोटल बायबैक की साइज की अगर हम बात करेंगे तो अराउंड 121 करोड़ का ये आई पूरा बायबैक का साइज है। तो अगर आप अभी मार्केट कैप की अगर हम बात करेंगे तो अराउंड साढ़े चार हज़ार करोड़ के लगभग का मार्केट कैप इस कंपनी का है। तो वहाँ पे अराउंड ढाई से तीन परसेंट का यहाँ पे बायबैक का साइज टोटल मार्केट कैप का यहाँ पे कंपनी लेकर आ रही है। और अगर हम बायबैक के share price की अगर हम बात करेंगे तो देखिए पंद्रह सौ रुपये पर शेयर पे यहाँ पे कंपनी अपने शेयर्स बायबैक करने वाली है। और वहां पर अगर आप देखोगे तो अराउंड चौदह से पंद्रह परसेंट के प्रीमियम पे ये बायबैक का प्राइस कंपनी ने अनाउंस किया है। तो यानी कि जो कल की जो फ्राइडे की क्लोजिंग थी वो अराउंड तेरह सौ के लगभग थी। तो यानी कि अगर आप देखोगे तो one eighty one ninety rupees के प्रीमियम पे ये बायबैक आ रहा है। और यहाँ पे कंपनी ने 7.5 रुपीस का डिविडेंड भी डिक्लेयर किया है, यानी कि अगर, अगर आपके पास 100 शेयर है तो आपको वहाँ पे 750 रुपीस का डिविडेंड मिलेगा। और यहाँ पर जो रिकॉर्ड डेट है यानी कि 6 मई को आपके Demat Account में शेयर्स होने चाहिए। जो टी प्लस टू वाला जो पूरा प्रोसेस होता है वो पूरा प्रोसेस हो जाना चाहिए। तो 6 मई यानी कि टी प्लस टू से पहले यानी कि अराउंड दो से तीन मई का को आपको यहाँ पे शेयर्स लेने पड़ेंगे। उसके बाद अगर आप शेयर्स बाय करते हो तो आप यहाँ पे बायबैक और डिविडेंड दोनों के लिए एलिजिबल नहीं रहेंगे। तो यहाँ पे देखा जाए तो बायबैक का साइज काफ़ी छोटा है और ये स्टील सेक्टर से ये कंपनी बिलोंग करती है। तो वहाँ पर अगर आप देखोगे तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो यहाँ पे share holders point of view से थोड़ी अच्छी बात है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि ये पूरा जो सेक्टर है वो थोड़ा साइक्लिकल सेक्टर है। तो क्या long term point of view से यहाँ इन्वेस्ट करना चाहिए? तो देखिए मेरे ख्याल से काफ़ी ज़्यादा रैली भी स्टॉक में भी हुई है, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से मेरे ख्याल से सिर्फ बाईबैक के लिए यहाँ पे पैसा डालना वो मेरे ख्याल से गलत हो जाएगा। लेकिन हाँ, अगर आपको long term point of view से इन्वेस्ट करना है तो मेरे ख्याल से आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। लेकिन ये बात ध्यान रखिएगा कि एक साइक्लिकल कंपनी है, साइकिल्स के थ्रू जाती है। तो अगर पूरी स्टील साइकिल अगर आपको अच्छे से समझ में आती है तो ये आपने यहाँ इन्वेस्ट करना चाहिए। बाकी अगर हम देखेंगे तो ये जो बाईबैक का न्यूज़ है तो शॉर्ट टर्म में यहाँ पे पॉजिटिव वे में मार्केट ले सकता है। मुझे लगता है कि आराम से पाँच से छः परसेंट की रैली यहाँ पे आपको शारदा एनर्जी में शॉर्ट टर्म में देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों मैं होप करता हूँ कि शारदा एनर्जी के क्वार्टर जो सॉरी क्वार्टर फोर नंबर्स की आदत हो गई है, तो उसकी वजह से जो बायबैक की जो अपडेट तो उसके बारे में आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है आप कमेंट कीजिए, मैं ज़रूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.